जूल एक साइंटिस्ट है जिसने लॉ ऑफ हीटिंग दिया था। इसने ये बताया था कि अगर कोई डिवाइस हीट हो रहा है तो उसके लिए क्या-क्या फैक्टर्स हैं जो उसको हीट करने में पॉसिबिलिटी बना रहे हैं। जैसे directly proportional to square of current present in heat. अगर हम करंट को बहुत तेजी से बढ़ाएंगे तो हमारा हीट भी बढ़ेगा, इसका अर्थ ये है। Directly proportional to resistance of current. एक गिवन रजिस्टर किसी सर्किट में अगर उसके रेजिस्टेंस को बढ़ाया जाएगा तो भी हमारा हीट बढ़ेगा, मतलब करंट बढ़ाने पे भी हीट बढ़ सकती है, रेजिस्टेंस बढ़ाने पे भी हीट बढ़ सकती है। Directly proportional to the time for which current flow through the resistor. अगर टाइम को बढ़ाया जाएगा, मान लीजिए कि हमने किसी कॉइल को टाइम दिया है दो सेकंड, तो उसमें कम हीट जनरेट होगी एज कंपेयर टू किसी कॉइल को हमने दस सेकंड हीट दिया है। अगर हम करंट को बढ़ाएं तो भी हीट ज्यादा बढ़ेगी, अगर रेजिस्टेंस बढ़ाएं तब भी हीट ज्यादा बनेगी, और टी टाइम को बढ़ाएं तब भी हीट ज्यादा बनेगी। अगर हम इन सब चीज़ों को समराइज कर दें, यहाँ पे इन सब चीज़ों को समराइज कर दें तो इसका फॉर्मूला बन जाता है heat equal to I square R T, जिसका जो एसआई यूनिट है वो जूल है। अब heating effect of electric current यानी एच, हीट की वैल्यू कितने तरीके से हम निकाल सकते हैं। जैसे कि हमें पता है कि पोटेंशियल डिफरेंस जो होता है work done by Q charge के बराबर होता है। अगर वर्क को हम हीट से कंपेयर करें तो दोनों एक ही बात है, क्योंकि अभी मैंने बताया कि वर्क का जो ऐसा यूनिट होता है वो भी जूल होता है और हीट का जो ऐसा यूनिट होता है वह भी जूल होता है। तो W की जगह हम H रख-, रखते हैं। अगर हम यहाँ H रखते हैं तो हमारा एक फॉर्मूला तैयार हो रहा है H equal to V Q। दूसरा फॉर्मूला, अगर Q की जगह हम I T रख दें तो दूसरा फॉर्मूला तैयार हो रहा है H equal to V I T। और इस दूसरे फॉर्मूले से दो चीजें तैयार हो रही हैं। जैसे अगर इस कंडीशन में I की जगह हम V अपॉन R रख देते हैं तो यहाँ पे V square T by R तैयार हो रहा है, और अगर V की जगह I R रख देते हैं तो यहाँ पे तैयार हो रहा है I square R T। तो बेसिकली हीट के हमारे पास चार फॉर्मूले हैं, एक दो तीन चार।